स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे फीवर और कफ कोल्ड के लिए एक बहुत अच्छी medicine, जो कि एक कॉम्बिनेशन medicine है, यानी अलग अलग तरह की medicine है। और बच्चों को जब भी कफ कोल्ड फीवर जैसी समस्या होती है तो उस समय डॉक्टर के द्वारा ये medicine उनको दी जाती है। तो गाइस, जैसा कि आजकल सर्दियां आ चुकी हैं और जब भी मौसम चेंज होता है तो उस समय सभी लोगों को लगभग जो है कफ कोल्ड फीवर हो जाता है, एक आम बात हो जाती है, नॉर्मल सी कंडीशन होती है कफ कोल्ड फीवर होने की। तो हमारे बच्चे भी जो है इससे दूर नहीं रह पाते हैं, बच्चों को भी कफ कोल्ड फीवर लग जाता है। और गाइस, जब बच्चों को फीवर होता है, उनको सर्दी खांसी होती है, खरखराहट होती है, तो ऐसी कंडीशन में जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो मैक्सिमम डॉक्टर इस तरह की medicine प्रेस्क्राइब करते हैं। तो गाइज, यहाँ पर हमारे पास पहली medicine है मॉक्सीकाइंड सीवी के नाम से, जो कि एक dry syrup है जिसके अंदर Amoxicillin और potassium clavulanate का कॉम्बिनेशन है। गाइज, ये पीडियाट्रिक यूज ओनली है, मतलब बच्चों के लिए दी जाएगी, मैनकाइंड कंपनी इसको बनाती है। और इसके अगर हम फायदे देखें तो गाइज, ये एक ऐसी medicine है कि जब भी बच्चों को बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी हुई है और मतलब सर्दी खांसी होने की वजह से उनको निमोनिया जैसे लक्षण आ रहे हैं, मतलब निमोनिया जैसे सिम्टम्स डेवलप हो रहे हैं, बच्चे को खांसी के साथ खरखराहट होना या बच्चे का रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट क्लियर नहीं हो पा रहा है और उनको जो है इन्फेक्शन जैसा हो रहा है, बॉडी के अंदर bacterial इन्फेक्शन हो रहा है, तो उस कंडीशन में ये medicine काफ़ी अच्छा काम करती है। ये dry syrup बहुत अच्छा होता है गाइस। ये 56 में आपको मिल जाता है, आप इसको मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं। और गाइज, मैनकाइंड कंपनी का प्रोडक्ट है, भरोसेमंद है, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट रहता है। और ये dry syrup की फॉर्म में medicine आती है, मतलब ये जो सिरप है वो ड्राई पाउडर फॉर्म में होता है, तो इसको आपको डिस्टिल वाटर को मिक्स करके बनाना होता है। गाइज, नेक्स्ट medicine की बात करें तो हमारे पास निमोसेफ के नाम से एक suspension है जो कि एसिक्लोफिनेक और पैरासीटामोल का कॉम्बिनेशन रहता है। तो दोस्तों, ये जो medicine है इसका काम होता है कि ये बच्चों में होने वाले बुखार को ठीक करती है, कि बच्चों का जब बॉडी टेम्परेचर बढ़ जाता है, बच्चों में फीवर बढ़ता है, टेम्परेचर राइज होने लगता है, तो टेम्परेचर को मेंटेन करती है, उसको वापस कम करती है और बच्चों को बुखार से छुटकारा दिलाती है। साथ ही दोस्तों, इसमें एसिक्लोफिनेक है, तो जब भी बच्चों को बॉडी पेन होता है, जब बच्चों को बुखार होता है, इस तरह के सिम्टम्स आते हैं, तो उस समय बॉडी पेन होना एक आम बात है। तो बॉडी पेन लगता है, शरीर में दर्द होता है, या फिर बच्चों को दाढ़ दांत निकल रहे हैं, दाढ़ दांत टूट गए हैं या उखड़ रहे हैं, तो उस समय जो दर्द होता है, ऐसे सभी दर्दों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। तो बुखार और दर्द के लिए सिरप काम करता है। नेक्स्ट गाइज, अगर हम बात करें तो सर्दी खांसी होने के समय पर बच्चों को जो है नाक बंद होना, जुकाम होना एक आम बात है। तो इसके लिए नेजीवियन नेज़ल ड्रॉप काफ़ी अच्छा होता है, जो कि बच्चों के लिए, चाइल्ड के लिए है, और ये भी पीडियाट्रिक यूज़ ओनली है। तो इसकी एक से दो बूंद बच्चों की नाक में दिन में दो तीन बार डालनी होती है। और इसके साथ ही अगर हम इसके डोज की बात करें तो गाइस, डोज जो है सभी medicine की आपके डॉक्टर की एडवाइस से ही आपको लेनी है।
यहाँ हम स्टडी के हिसाब से बात कर रहे हैं। मान लीजिए आपका बच्चा तीन चार साल का है तो एक से दो बूंद उसकी नाक में जो है, दोनों नाक में आप एक एक बूंद दिन में दो तीन बार डाल सकते हैं। और इसके साथ ही दोस्तों ये मॉक्सिकाइंड जो सिरप है, इसको तैयार करने के बाद मान लीजिए अगर बच्चा चार साल का है तो उसको चार से पाँच एम एल medicine सुबह शाम दोनों टाइम देनी होती है। और साथ ही पैरासीटामोल सिरप की बात करें तो ये भी आपको चार चार एम एल सुबह शाम देना होता है। तो इस तरह से आप मेडिकेशन करते हैं तो बच्चों की जो समस्या है वो ठीक होने लगती है और बच्चे पूरी तरह से स्वस्थ हो जाते हैं। गाइज़ ये जो वीडियो है वो सिर्फ आपको जानकारी देने के उद्देश्य से है, तो आप कभी भी खुद से बच्चों को कोई भी medicine लेकर ना खिलाएं। बच्चों को अगर ज़रूरत होती है तो उनको एक अच्छे डॉक्टर के पास ले जाएं और उनकी सलाह से ही मेडिकेशन करें, जिससे बच्चों को और आपको किसी भी तरह की परेशानी ना हो। दोस्तों इस medicine को लेने के बाद में बच्चों को कुछ साइड इफ़ेक्ट डेवलप हो सकते हैं, जैसे कि बच्चों की skin पर रैशेस हो सकता है। अगर उसको पैरासीटामोल ज़्यादा दे दिया तो बच्चों को किडनी और लीवर से संबंधित समस्या हो सकती है, बच्चों का फेस स्वेल हो सकता है, बच्चों के फेस पे सूजन आ सकती है, साथ ही गले में खिरखिराहट हो सकती है बच्चों के। तो ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। या फिर इन medicine की बात करें तो इसको लेने के बाद में बच्चों को उल्टी मितली जैसी आ सकती है, बट ऐसा सभी बच्चों में नहीं होता है गाइस। बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको कोई दिक्कत नहीं होती, बट बहुत कम ऐसे बच्चे होते हैं जिनमें ऐसे साइड इफ़ेक्ट डेवलप हो जाते हैं। तो कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको नज़र आता है तो आपको अपने डॉक्टर से मिलना है, उनको बताना है और उनकी सलाह से ही फर्दर मेडिकेशन करना है, जिससे आपको किसी भी तरह का नुकसान ना हो। दोस्तों इस नेज़ल स्प्रे को जब आप यूज़ करते हैं तो ध्यान दें कि बच्चों को nose ब्लीडिंग ना हो। अगर nose ब्लीडिंग हो रही है, नाक से खून आ रहा है, तो उस कंडीशन में इसका यूज़ बिल्कुल ना करें और अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। तो गाइज़ इस तरह से आप सही से बच्चों को मेडिकेशन कराते हैं, आपके डॉक्टर की सलाह से कराते हैं, उनकी सारी बातें जो बताते हैं उनको फॉलो करते हैं, तो आपके बच्चे जो है वो जल्दी जल्दी ठीक होने लगते हैं और medicine भी अपने भरपूर फायदे करती है। तो उम्मीद है दोस्तों कि वीडियो आपको पसंद आएगा और वीडियो अच्छा लगता है गाइस तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही अपने दोस्त और रिलेटिव्स को बताएं और इसके साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर करें और जिससे कि हमें नई नई वीडियो लाने का मोटिवेशन मिले। तो गाइज़ आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए गाइज़ सेफ रहें। जय हिंद।